नमस्कार YouTube channel Anuniverse Study में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे HSSC परीक्षा SUB INSPECTOR जो एडवर्टाइजमेंट नंबर 7/2015 और कैटेगरी नंबर 10 के अंतर्गत 1 OCTOBER 2017 को EVENING SHIFT में आयोजित हुई। और इस परीक्षा की सीरीज नंबर 23 में इंडिया और इंटरनेशनल Gk और साथ में SCIENCE से संबंधित पूछे गए प्रश्नों को हम इस वीडियो में विस्तार से जानने की कोशिश करेंगे। विस्तार से इसलिए क्योंकि इन्हीं क्वेश्चन से बार-बार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति का अधिकार किसे है? इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन बी, भारत के राष्ट्रपति को। आर्टिकल 217 और क्लोज 1 के अनुसार भारत का राष्ट्रपति भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और संबंधित राज्य के राज्यपाल के साथ विचार विमर्श कर संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति करता है। अगला प्रश्न है, पंचायती राज प्रणाली भारत में कब संशोधित हुई? इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी वर्ष 1992 है। भारत में प्राचीन काल से ही पंचायती राजनीति की व्यवस्था रही है। पहली बार प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा भारत में राजस्थान के नागौर जिले में 2 OCTOBER 1959 को पंचायती राज का उद्घाटन किया गया और पंचायती राज संविधान की 11वीं अनुसूची में उल्लेखित है। पंचायती राज संस्था से संबंधित कुछ समितियां भी बनाई गई थी। वर्ष 1958 में बलवंत राय मेहता समिति, 1963 में के संथानम आयोग, 1978 में अशोक मेहता समिति, 1985 में जीवी के रॉय समिति, 1986 में एल एम सिंघवी समिति, 1988 में पी के थुंगन समिति। 73वां संविधान संशोधन 1992 विधेयक को लोकसभा द्वारा 22 दिसंबर 1992 को, राज्यसभा द्वारा 23 दिसंबर 1992 को पारित किया गया। इसके बाद 17 विधानसभाओं द्वारा इसको मान्यता दी गई और राष्ट्रपति की स्वीकृति 20 अप्रैल 1993 को मिली और 24 अप्रैल 1993 से है लागू हो गया। और इस अधिनियम ने पंचायती राज संस्थाओं को एक संवैधानिक दर्जा दिया। अगला प्रश्न है, सार्वजनिक धन का संरक्षण किसे कहा जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन बी अकेंक्षक एवं महालेखा नियंत्रक। अगला प्रश्न है, लोकसभा में राष्ट्रपति द्वारा कुल कितने एंग्लो इंडियन को मनोनीत किया जा सकता है? इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन ए 2। लोकसभा भारतीय संसद का निम्न सदन कहलाता है। इसके सदस्यों को जनता प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुनती है और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 81 के अनुसार लोकसभा लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 552 हो सकती है, जिसमें से 530 सदस्य विभिन्न राज्यों के निर्वाचन क्षेत्रों से और 20 सदस्य तक केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व कर सकते हैं। लोकसभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं होने की स्थिति में भारत का राष्ट्रपति यदि चाहे तो आंग्ल भारतीय समुदाय के 2 प्रतिनिधियों को संविधान के अनुच्छेद 331 के अनुसार मनोनीत कर सकता है।
लोकसभा की कार्य अवधि पाँच वर्ष की होती है, परंतु इसे समय से पहले भी भंग किया जा सकता है। और लोकसभा के सांसद का कार्यकाल पाँच वर्ष और लोकसभा सांसद के लिए आयु सीमा कम से कम 25 वर्ष रखी गई है। और वर्ष उन्नीस सौ बावन में आम चुनाव होने के बाद देश को पहली लोकसभा मिली और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 245 सीटों के साथ जीत हासिल कर सत्ता में पहुंची थी और जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अखिल भारतीय सेवाओं को प्रदान करता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 312। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, लगभग तीन वर्ष, मतलब दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन। संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर किया गया, जिसने उन्नीस सौ छियानवे छियालीस में भारत का दौरा किया और संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को नई दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशनल हॉल, जिसे अब संसद भवन के केंद्रीय कक्ष के नाम से जाना जाता है, वहां पर हुई थी। और श्री सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष निर्वाचित किए गए थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बाद में संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष बने। 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारतवर्ष को एक स्वतंत्र तंत्र घोषित करने और उसके भावी शासन के लिए एक संविधान बनाने के दृढ़ संकल्प के उद्देश्य संकल्प प्रस्तुत किया। संविधान सभा को स्वतंत्र भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार करने का ऐतिहासिक कार्य पूरा करने में लगभग तीन वर्ष दो साल ग्यारह महीने सत्रह दिन लग गए। भारतीय संविधान सभा ने कुल ग्यारह सत्र आयोजित किए और जिनकी कुल अवधि एक सौ पैंसठ दिन थी। संविधान सभा के ग्यारहवें सत्र के अंतिम दिन 26 नवंबर 1950 को भारत का संविधान अपनाया गया था। 24 जनवरी 1950 को माननीय सदस्यों ने संविधान पर अपने हस्ताक्षर किए और भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 से प्रभावी हुआ। उस दिन संविधान सभा का अस्तित्व समाप्त हुआ और उन्नीस सौ बावन में नई संसद के गठन होने तक अंतरिम संसद का गठन किया और संविधान के पिता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को माना जाता है। अगला प्रश्न है, संघ सरकार का सबसे बड़ा जनसेवक कौन है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, मंत्रिमंडल सचिव। मंत्रिमंडल सचिव भारत का टॉप मोस्ट एग्जीक्यूटिव ऑफिशियल और सीनियर मोस्ट सिविल सर्वेंट होता है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, उपराष्ट्रपति। संविधान के अनुच्छेद नवासी के अनुसार संसद के उच्च सदन राज्यसभा का अध्यक्ष और सभापति उपराष्ट्रपति होता है। वर्तमान में भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, जिन्होंने 11 अगस्त 2017 को उपराष्ट्रपति का वो राष्ट्रपति का पद ग्रहण किया, वो राज्यसभा के अध्यक्ष हैं। और राज्यसभा में अधिकतम संख्या 250 निर्धारित है, जिसमें 238 सदस्य राज्यों से और केंद्रीय संघ राज्य क्षेत्रों से निर्वाचित होते हैं, जबकि 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं संविधान के अनुच्छेद 80 के अनुसार। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है और उनके लिए जो आयु सीमा है वो कम से कम 30 वर्ष होना अनिवार्य है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज पर एडहोक कमेटी के प्रमुख कौन थे? इस प्रश्न का सही उत्तर है option C, doctor Rajendra Prasad. अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी चोटी कौन सी है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, अन्नाईमुडी। अन्नाईमुडी चोटी दक्षिण भारत के पश्चिमी घाट के अंतर्गत तमिलनाडु और केरल में स्थित है। नीलगिरी के दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ी श्रृंखलाओं में सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी ऊंचाई दो हज़ार छह सौ पचानवे मीटर है और यह दक्षिण भारत का सर्वोच्च शिखर है। और दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर की ऊंचाई के साथ डोडा बेटा दक्षिण भारत का दूसरा सर्वोच्च शिखर है, जो ऊटी नीलगिरी में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत में कॉफ़ी का प्रमुख उत्पादक राज्य कौन सा है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, कर्नाटक। अगर 2017 के आंकड़ों को देखें तो कर्नाटक पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर केरल है, तीसरे नंबर पर तमिलनाडु है और चौथे नंबर पर आंध्र प्रदेश है। और भारत में कॉफ़ी का उत्पादन मुख्य रूप से दक्षिण भारतीय राज्यों के पहाड़ी क्षेत्रों में होता है, लेकिन फिर भी भा, कॉफ़ी भारत के तीन क्षेत्रों में उगाई जाती है। कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु दक्षिण भारत के पारंपरिक कॉफ़ी उत्पादक क्षेत्र हैं। इसके बाद देश के पूर्वी तट में उड़ीसा, आंध्र प्रदेश के गैर पारंपरिक पारंपरिक क्षेत्रों में कॉफ़ी उत्पादक क्षेत्रों का विकास हुआ है। ये नए क्षेत्र हैं। तीसरे क्षेत्र में उत्तर पूर्वी भारत के अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, मणिपुर और असम राज्य शामिल हैं। और भारतीय कॉफ़ी दुनिया भर की सबसे अच्छी गुणवत्ता की कॉफ़ी मानी जाती है। अगला प्रश्न है, निवर्तनी मानसून किस प्रदेश में वर्षा करता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, तमिलनाडु। और तमिलनाडु के अतिरिक्त यह दक्षिणी आंध्र प्रदेश में भी वर्षा करने में सहायक हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस संशोधन में मतदाताओं की उम्र सीमा को घटाकर 21 वर्ष से 18 वर्ष किया गया? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, इकसठवां संशोधन। अगर हम वयस्क मताधिकार की बात करें, लोकसभा का निर्वाचन वयस्क मताधिकार से होता है। प्रत्येक व्यक्ति जो भारत का नागरिक है और कम से कम 18 वर्ष की आयु का है, उसके द्वारा यह निर्वाचन में वह मत देने का हकदार बनता है। और ये जो संशोधन है, इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी द्वारा वयस्क मताधिकार की जो आयु है उसको 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को रिक्त स्थान में शामिल किया गया है। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके महाभियोग के लिए भारतीय संविधान में कोई प्रावधान नहीं है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, राज्य का राज्यपाल। अगला प्रश्न है, कपास का मुख्य घटक है। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, सेल्यूलोज। सेल्यूलोज इकसठ प्रतिशत कपास में होता है और इसके अतिरिक्त पानी सात दशमलव आठ प्रतिशत होता है। पैरोटोप्लाज्म पैक्टिन जीरो दशमलव पाँच पर पाँच पाँच प्रतिशत, उसके बाद फैटी सब्सटेंस जीरो दशमलव चार प्रतिशत और मिनरल साल्ट जीरो दशमलव दो प्रतिशत कपास में होते हैं। कपास एक नकदी फसल है और इसे रुई तैयार की जाती है और इसे सफ़ेद सोना भी कहा जाता है। कपास को खासकर फाइबर के लिए उगाया जाता है। पूरे विश्व में कपास कपड़ा बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। कपास की तीन प्रकार होते हैं। लंबे रेशे वाली कपास जिसे समुद्र तट द्वीपीय कपास कहते हैं, जिसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर से अधिक होती है। उसके बाद मध्य रेशे वाली कपास जो तीन दशमलव पाँच, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर से पाँच सेंटीमीटर की लंबाई की होती है, जिसे मिश्रित कपास कहते हैं। उसके बाद है छोटे रेशे वाली कपास जिसकी लंबाई तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर तक होती है। अमेरिका कपास उत्पादन का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है। उसके बाद चीन और भारत तीसरे नंबर पर है और इसके अतिरिक्त ब्राजील, मिस्र, सूडान आदि कपास के प्रमुख उत्पादक देश हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग भंडारण बैटरी में किया जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, लेड, क्योंकि लेड एसिड बैटरियां बहुत ज़्यादा प्रयोग में आने वाली बैटरियां हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक उपधातु है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी। इसको हम अगर हम बात करें इसके केमिकल नाम की, इसको आर्सेनिक कहते हैं। जो उपधातु है उसको अंग्रेजी में मेटालॉइड कहते हैं और मेटालॉइड मेटल और नॉन मेटल के बीच की होती है, दोनों की प्रॉपर्टीज मेटालॉइड में होती हैं और यह एक केमिकल एलिमेंट है। और अब तक 11 जो केमिकल एलिमेंट हैं उनको रिकॉग्नाइज किया गया है और जिनमें से 6 मेटालॉइड को कॉमनली रिकॉग्नाइज किया गया है उन्हीं की बात की जाती है। उसमें बारो बोरोन है, सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, आर्सेनिक है, एंटीमोनी है और टेलुरी, टेलुरियम है। और इसके अतिरिक्त जो पांच दूसरे हैं वो पोलोनियम, एस्टाटाइन, सेलेनियम, कार्बन और एल्यूमिनियम है। लेकिन छः को कॉमनली रिकॉग्नाइज किया गया है, उनमें ये आर्सेनिक आता है। अगला प्रश्न है, सीटी स्कैन रिक्त स्थान के उपयोग द्वारा किया जाता है। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन डी एक्स किरण। सीटी स्कैन एक्स रे का एक रूप है और इसे कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफी भी कहते हैं और यह शरीर के अंगों के चित्र को दर्शाता है। ज़्यादातर सीटी स्कैन शरीर के विभिन्न अंगों जैसे छाती, पेट, कमर, हाथ या पैर से संबंधित बीमारियों के लक्षणों का अध्ययन करने के लिए किया जाता है। और इसके अलावा सीटी स्कैन हड्डियों से जुड़ी समस्या, रक्त वाहिकाओं, रीढ़ की हड्डी, सिर में लगी कोई भी चोट और अंदरूनी समस्या को जानने के लिए होता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और Anuniverse Study को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।